गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel AR Kumar पे। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। दोस्तों, हमारे विदेश मंत्री sjaishankar अभी रसिया के दौरे पे हैं। उन्होंने वहाँ पे बहुत सारे अहम एग्रीमेंट साइन किए हैं जो कि आने वाले समय में भारत और रूस के लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाले हैं। और आप सभी को पता है कि भारत और रूस बहुत पुराने दोस्त हैं। दोस्तों, जब भी भारत को मुसीबत आया है, रसिया हमेशा साथ दिया है, और जब रूस को मुसीबत आया है तो भारत भी उसके साथ हमेशा खड़ा हुआ है। जिस तरीके से देखा जाए दोस्तों, 1971 में अमेरिका ने भारत पे हमला करने के लिए अपने सातवां बेड़ा भेज दिया था pakistan के कहने पे, तब रसिया ही हमें बचाया था उससे। रसिया ने अपना चालीसवां बेड़ा भेज दिया था और अमेरिका के जो बेड़ा पहुंचने से पहले ही रसिया का बेड़ा यहाँ पहुंच गया और सीधा-सीधा बोल दिया कि यदि भारत पे हमला होगा तो सीधा-सीधा रूस पे हमला माना जाएगा। दोस्तों, ये देखते हुए कि रसिया भारत के डिफेंस में खड़ा हो गया है, अमेरिका वापस अपना बेड़ा लेकर वापस भाग गया। तो दोस्तों, भारत और रूस की बहुत पुरानी दोस्ती है और अभी जिस तरीके से यूक्रेन और रसिया वार जब चल रहा है तो अमेरिका ने रसिया के ऊपर सैंक्शन लगा दिया कि रसिया से कोई भी सामान नहीं खरीदेगा। तब दोस्तों भारत ने तेल खरीदा रसिया से। भारत ने सीधा बोल दिया कि नहीं, हम तो खरीदेंगे, हम किसी की बातों में नहीं आने वाले हैं। भारत ने रूस से तेल खरीदा और हथियार की भी बात हुई तो दोस्तों भारत ने हथियार भी रूस से खरीदे। यानी कि भारत और रूस बहुत पुराने दोस्त हैं दोस्तों, एक दूसरे के मुसीबत में काम आते हैं। तो दोस्तों, अभी हमारे विदेश मंत्री sjaishankar रूस के दौरे पर हैं। वहां पर उन्होंने रूस के विदेश मंत्री और वहां के डिप्टी जो प्रधानमंत्री हैं उनसे उन्होंने मिला और कई एग्रीमेंट साइन किए। उस एग्रीमेंट में दोस्तों एक तो ये है कि पावर जनरेटिंग यूनिट के ऊपर उन्होंने काम करने के लिए एग्रीमेंट साइन किया, जो कि हमारे kudankulamnuclearpowerplant जो तमिलनाडु में है वहाँ पे एक साथ मिलकर काम करने के लिए एक एग्रीमेंट साइन किया। इसके अलावा उन्होंने दोस्तों वहाँ के रसिया के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे उन्होंने मिला और कई अहम उनसे चीज़ें डिक्लेयर किया और एग्रीमेंट साइन किया उन्होंने। वहाँ पे उन्होंने दोस्तों उनके साथ मिलने के साथ-साथ जो रसिया के विदेश मंत्री हैं उनसे भी मिला और उनसे भी कई एग्रीमेंट साइन किए। दोस्तों, बहुत सारे एग्रीमेंट साइन हुए जो कि दोनों देशों के आने वाले समय में बहुत काम आने वाले हैं। मैं आपको बता देता हूं, एक तो वहां पर पावर जनरेटिंग के लिए एक तो काम करेंगे साथ मिलकर, उसके बाद दोस्तों न्यूक्लियर जो पावर है उसके ऊपर भी काम करेंगे मिलकर, एक दूसरे को जो भी टेक्नोलॉजी आदान प्रदान करना है न्यूक्लियर पावर में उसके साथ भी मिलकर काम करेंगे। और मेडिसिन्स, दवाइयाँ भी आदान प्रदान करेंगे एक दूसरे के साथ। उसके बाद फार्मास्यूटिकल सब्सटेंसेस, जो कि फार्मास्यूटिकल जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी उसमें एक दूसरे को सहायता चाहिए, एक दूसरे की कमी जो हो, एक दूसरे को हेल्प करना, ये एक साथ मिलकर दोनों काम करेंगे उन चीज़ पे। और दोस्तों medical के फील्ड में भी एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना है। medical जो भी डिवाइसेस होते हैं, मान लीजिए कोई medical डिवाइसेज होते हैं हमारे पास नहीं है तो हम रसिया से आराम से ले सकते हैं, और रसिया के पास नहीं है तो भारत से आराम से ले सकते हैं। यानी कि एक दूसरे के साथ मिलकर आगे बढ़ना है। उन्होंने डिफेंस पे भी बात किया दोस्तों, और डिफेंस के ऊपर भी एग्रीमेंट हुआ है कि भारत हमेशा पता है कि रसिया से हमेशा हथियार खरीदता है भारत। तो दोस्तों भारत और रूस बहुत पुराने मित्र हैं और आप सभी को पता है कि रशिया हमेशा हमारा साथ दिया है। तो डिफेंस के ऊपर भी बहुत सारे एग्रीमेंट हुए हैं जो कि एक दूसरे से डिफेंस से रिलेटेड जो भी टेक्नोलॉजी होगी या हथियार होंगे आदान प्रदान कर दें करे, करेंगे एक दूसरे से और एक दूसरे से खरीदेंगे और एक दूसरे को मदद भी करेंगे जब भी एक दूसरे को मदद की आवश्यकता हो। तो दोस्तों उसके बाद इकोनॉमिक्स, आप सभी को पता है कि इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थव्यवस्था कितना ज़रूरी है। एक दूसरे के साथ कई अरबों का डील हुआ है, आदान प्रदान यानी कि एक दूसरे को यहाँ से व्यापार करना, जो कि एक दूसरे का आर्थिक स्थिति भी यानी इकोनॉमिक्स भी बहुत अच्छी होंगी। जो भी भारत में जो चीज़ें होंगी वो रूस में हम उसको व्यापार करेंगे, और जो रसिया में जो चीज़ें होंगी उसका व्यापार होगा भारत में। तो दोनों देशों का आर्थिक स्थिति काफ़ी स्ट्रांग होगा, मजबूत होगा। इससे दोनों देशों के जो ग्रोथ में काफ़ी फायदे होंगे और दोनों देश काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि इस डील से हमें भी उतना फ़ायदा होना है जितना कि रशिया को होना है। एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने में यही फ़ायदा होता है कि दोनों का ही फ़ायदा होता है। तो दोस्तों बहुत सारे एग्रीमेंट करके हमारे विदेश मंत्री ने दोनों देशों के लिए एक और बहुत ही मजबूत नींव रख दी है, क्योंकि जिस तरीके से एक दूसरे का हम साथ देते हैं ना, सभी को पता है कि कितनी दोस्ती है, कितनी गहरी दोस्ती है। आपको दोस्तों ये पता नहीं होगा कि बहुत साल पहले जब शुरू में हम लोगों के पास डॉलर नहीं होते थे तो रसिया किसी भी तरीके से हमें मदद करता था, हथियार भी देता था, हम उसके बदले वहाँ पे अनाज देते थे। तो हमारी मजबूरी होती थी कि हमारे पास पैसे नहीं होते थे, फिर भी रसिया हमेशा हमारा साथ दिया है।
दोस्तों, उस दोस्ती को और मजबूत किया है हमारे sjaishankar जी ने जाकर वहां पर और कई सारे एग्रीमेंट करके। तो दोस्तों, रूस और भारत की दोस्ती के ऊपर आपको कैसा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए।